हेलो गाइस, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं Samson Dauda की अपडेट के साथ। और Samson Dauda इस वक्त अपना बेस्ट ट्राई कर रहे हैं माइलोस के साथ कि वो हार्डी को भी बीट कर दें, बट अगर बॉडी बिल्डिंग स्टैंड पॉइंट से आप देखोगे तो ये चीज़ मुझे तो यहाँ पर कुछ होती हुई नहीं लग रही, स्पेशली आफ्टर दिस अपडेट जो इन्होंने कल ही पोस्ट करी है। अब देखो सैमसन यहाँ पर इंप्रूव्ड है, नो डाउट इन दैट, इसमें कोई भी डाउट नहीं है, बट यहाँ पर सैमसन की कंडीशनिंग एक क्वेश्चन तो रेस कर ही रही है। देखो हैमस्ट्रिंग और ग्लूट्स में अभी भी वो डिटेल, वो सेपरेशन नहीं आई है, वही ओल्ड वाली सेम स्टोरी टाइप ही है। और बैक देखोगे, ये लोअर बैक का पोर्शन स्पेशली तो कितना रिंकली और वाटरी सा है अभी भी। और अब पाँच दिन बचे गाइस, मतलब अब we are at that point जहां पर हम बहुत ज़्यादा क्लोज आ चुके हैं शो के। और इस टाइम पर ऐसी कंडीशनिंग नोप मैन, साथ ही में बैक भी फ्रेम के हिसाब से वो विथ अभी तक कैरी करती हुई नहीं दिख रही है। हाँ, front poses Samson can definitely nail them, but back से बैक से तो वो बात अभी भी नहीं है जो एक मैसिव ओपन डिवीजन के टॉप बॉडी बिल्डर से एक्सपेक्ट करी जाती है। वो विथ, वो थिकनेस जहाँ फोल्ड पड़ते हैं आपकी बैक की थिकनेस से, और यहाँ पर मैन फोल्ड्स तो पड़ रहे हैं बट वो मसल के नहीं बल्कि वाटर के हैं। और इसीलिए आप देखोगे तो सैमसन कितना ज़्यादा क्रिटिसाइज भी करे जा रहे हैं इस टाइम पर। People are not liking his updates. So Samson Arnold Classic सिर्फ और सिर्फ तब जीत सकते हैं जब हैवीली एस्थेटिक्स को फेवर करा जाए, वरना हार्डी की कंडीशनिंग और मसल मैच्योरिटी नेल बाइटिंग होने वाली है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। कभी भी वो मार्क मिस नहीं होता उनका। और हार्डी, खैर चलो उनके बारे में किसी और वीडियो में बात करेंगे, बट अभी के लिए मैं सिर्फ इतना ही कह देता हूँ कि हार्डी चूपन अभी तक जब भी स्टेज पर आए हैं उन्होंने सैमसन को बीट नहीं कराया बल्कि डिस्ट्रॉय कराया है। और मैं अगर एस्थेटिक्स का गेम नहीं होता तो मैं भी यही एक चीज़ एक्सपेक्ट करता हूँ कि हार्डी चूपन ही जीतेंगे यहाँ पर भी। और उसके बाद Andrew Jacked फाइनली अपने फैंस की डिमांड पर उनके कमेंट्स पढ़ पढ़कर मजबूर हो ही गए एक फुल ब्लोन ऑफ सीजन लेने के लिए, और एक ऑलमोस्ट दो साल लंबे प्रेप के पीरियड के बाद अपने फर्स्ट ऑफिशियल ऑफ सीजन के लिए तैयार हैं। और फाइनली गाइस एंजॉय भी कर रहे हैं अपने इस ऑफ सीजन को, चीज़ों को टाइम दे रहे हैं। और देखो बिना ग्रो करे ही, बिना अपनी पीक के क्लोज आए हुए एंड्रू ने टॉप सिक्स को क्रैक कर ही दिया मिस्टर ओलंपिया में। तो अब देख लो एक प्राइम्ड, एक पीक्ड Andrew Jacked कहाँ तक जा सकता है। वैसे एंड्रू अगर यहाँ Arnold Classic में कम्पीट करते भी और ऑप्ट आउट नहीं करते तो भी विदाउट द प्रोग्रेस ये टॉप थ्री तो डेफिनेटली क्रैक कर ही लेते। That's how much potential he has. तो अब देखो गाइस, इस कम से कम छह महीने के ऑफ सीजन में एंड्रू अपनी बैक पर अपने साइड पोजेज में थिकनेस ऐड करने को टारगेट करेंगे। वैसे भी आप लास्ट ईयर देखोगे तो इन्होंने कोई फुल ब्लोन ऑफ सीजन नहीं लिया था, बट उसके बाद भी जब ये वापस आए थे टेक्सास प्रो के लिए Arnold Classic का गैप लेने के बाद, तो इन्होंने सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस हमारे सामने प्रेजेंट करी थी। And that is exactly what he can do even more now, क्योंकि अब पीरियड बहुत लंबा है एंड इस पीरियड में इनको टाइम अच्छा मिल रहा है और ये एक माइंडसेट के साथ जा रहे हैं कि अब मुझे ये चीज़ें करनी ही है। साथ ही मानो या ना मानो, time is running out for him. मतलब अगर एज को देखें तो ही इज़ ऑलरेडी थर्टी नाइन और बॉडी बिल्डिंग में स्पेशली इन सब पीडीज और मैजिकल ड्रग्स के साथ खुद को पुश करना एट दिस पॉइंट आपको ज़्यादा लंबे टाइम तक अलाउ नहीं कर सकता। मतलब आप कर सकते हो बट उतने ही ज़्यादा हेल्थ रिस्क बढ़ जाएंगे और कुछ चीज़ आपकी रिस्पॉन्ड भी नहीं करती उस तरीके से। इसीलिए ये ऑफ सीजन एक वेल थॉट आउट डिसीजन है और साथ ही एक मैसिव अपॉर्चुनिटी भी to be the best Andrew Jacked, अपना बेस्ट वर्जन जो ये अचीव कर सकते हैं उसको अचीव करने के लिए। और इसके बाद गाइस अब देखो रफाइल की न्यू अपडेट्स को भी लोग काफ़ी ट्रोल कर रहे हैं। अभी ऑलमोस्ट तीन से चार अपडेट्स रफाइल की बिल्कुल पिछले एक दो दिन में पोस्ट हुई हैं, कोई उनके कोच ने करी, कोई किसी और टीम मेंबर ने। तो कहीं कहीं पर रफाइल एक्सट्रीमली स्मॉलर भी दिखाई दिए और वो चीज़ जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो यस डेफिनेटली एक कंसर्न भी लग रही है, बट फिर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ पर एब्सोल्युटली नेल लग रहे हैं Rafael and not that small. So लोगों का ये कहना कि Rafael is not big enough, उनके पास इनफ मसल मास नहीं है एक्चुअल जाइंट से बैटल करने के लिए, ये किसी हद तक ठीक तो है, but what people are not understanding कि रफाइल इस वक्त एक्सट्रीमली लो कार्ब साइड पर है, एक्सट्रीमली डिप्लीटेड साइड पर है and without a pump, without a pump ये पिक्स ली गई हैं। वो चीज़ भी एक बहुत बड़ा इंपैक्ट क्रिएट जरूर करती है। और साथ ही लोगों को ये नहीं भूलना चाहिए कि रफाइल एक एब्सोल्यूट जाइंट कभी भी नहीं रहे या फिर ना ही इस ऑफ सीजन में बनने का क्लेम कर रहे थे। सो देखो यहाँ पर पिक्चर्स का एंगल, एक डिफरेंट लाइटिंग और एक पंप के साथ Rafael is looking comparatively bigger and really good. So absolutely guys Rafael is that person जिसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। मतलब लास्ट ईयर का टॉप टेन का एथलीट सात से आठ पाउंड ज्यादा मसल मास के साथ इज एब्सोल्युटली क्रेजी शेप और कंडीशन के हिसाब से। आप देख रहे हो कितने जबरदस्त लग रहे हैं ये मसल्स। इन्हें फिल आउट करने के बाद स्टेज पर एब्सोल्युटली एक फोर्स होंगे टू डील विद। इनका मिड सेक्शन, इनकी मसल क्वालिटी, इनकी डिटेल बहुत ही ज़बरदस्त है। शायद ये स्टेज पर बिगेस्ट बॉडी बिल्डर ना हो, बट जिस तरह के कंट्रोल में इनके प्रपोर्शंस लगेंगे, इनकी लाइंस लगेंगी, ये ज़रूर बहुत ज़्यादा नोटिसेबल रहेंगे, जो शायद सैमसन और हार्डी को अभी इस पॉइंट पर तो ना बीट कर सके, बट थर्ड प्लेस के लिए आई थिंक एक सबसे स्ट्रॉन्ग कंटेंडर जरूर होंगे। सो रफाइल को बस अब और अपडेट्स पोस्ट नहीं करनी चाहिए, खास तौर पर जिस तरह का क्रिटिसिज्म उन्हें मिल रहा है, और सब कुछ स्टेज पर एक्चुअली ब्रिंग करने के लिए और विटनेस करवाने के लिए छोड़ देना चाहिए और वहीं पर ही शुड डिलीवर। और क्या GOODVITO वो कर सकते हैं जो उनसे अभी कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा है, और वो है रफाइल को बीट करना। सो गाइस GOODVITO की तरफ से अब एक के बाद एक अनाउंसमेंट आती ही जा रही है। तो Arnold Classic ब्राजील के साथ साथ GOODVITO ने अनाउंस कर दिया है अब एक और शो कि अब वो कम्पीट करेंगे DETROIT PRO में भी, जो बिल्कुल बाद में ही है आर्नोल्ड ब्राजील के। सो अभी अगर अपडेट की बात करें तो ये है approx six weeks out update GOODVITO की। एंड यहाँ पर तो GOODVITO की वेस्ट और शेप दोनों ही बहुत इंप्रेसिव लग रहे हैं। वैसे वेस्ट इनकी इतनी छोटी है नहीं, ये इन्होंने एंगल्स के साथ खेला है ज़रूर इस पिक में, नहीं तो फिल्टर यूज़ करना और फोटोशॉप यूज़ करना, इन दोनों चीज़ों में तो लोग बोलते ही हैं कि माहिर हैं ये। बट यस, अगर GOODVITO अभी इस कंडीशन के क्लोज भी हैं तो आई वुड से कि सिक्स वीक्स आउट के पॉइंट पर ये एक अच्छा प्लेस है होने के लिए। फ्रेम में देखो GOODVITO has almost enough mass to hang with anyone. Muscle mass कहीं से भी ये लैक नहीं कर रहे हैं, बट शेप और कंडीशन मैन रफाइल भी होंगे इस शो में, यानी कि ब्राजील में। और रफाइल का तो we all know how good he comes, कैसी लाइंस इनके फ्रेम पर। सो नो डाउट GOODVITO अच्छे लग रहे हैं and is getting serious with his prep. और ये पहली बार है जब ये क्रिस के साथ ट्रेन भी कर रहे हैं। बट क्वेश्चन तो वही है, looking good but can he do the incredible and beat the likes of Rafael Brandao. बहुत मुश्किल है मैन, बट उसके बाद भी एक और शो GOODVITO ने जो चूज करा है ये उन्हें एक और बैंडविड्थ देगा to qualify for the Mister Olympia of this year. बाकी काफी टाइम से हमने क्रिजो को कवर नहीं करा है चैनल पर, तो इसका मतलब ये नहीं है कि क्रिजो गायब हो गए थे या कोई भी ऐसी अपडेट नहीं दे रहे थे। Nope, Krizo is working extremely hard, क्योंकि वो जानते हैं कि लास्ट ईयर के लास्ट ईयर के मिस्टर ओलंपिया की सेवन्थ प्लेस ही उनके लिए एक बहुत बड़ी ऑब्स्टेकल तो बन सकती है, क्योंकि इससे ऊपर उनको जाना है तो इंसेन लेवल की इंप्रूवमेंट्स करनी होंगी, स्पेशली जब निक वॉकर, बिग रैमी जैसे एथलीट्स फिर से वापस आ जाएंगे इस साल। हाँ, क्रिजो की कंडीशनिंग मिस्टर ओलंपिया में एब्सोल्युटली इंक्रेडिबल थी, मतलब इतनी ज़्यादा अच्छी थी कि दो हज़ार बाईस की क्रिजो की स्टेज कंडीशनिंग को देखकर ये चीज़ किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं करी होगी उनसे। एनीवेज, क्रिजो अब हमें अपना टाइटल डिफेंड करते हुए दिखेंगे एम्प्रो प्रो में, एंड मुझे नहीं लगता गाइस कि इन्हें कोई भी दिक्कत आने वाली है क्वालिफाई करने में। दिक्कत आनी है तो सिर्फ मिस्टर ओलंपिया में, क्योंकि सेवन्थ प्लेस से ऊपर खुद को पुश करना, खुद को वर्दी बनाना is going to ask for a lot from Krizo. Krizo को अपनी वेस्ट पर सिग्निफिकेंटली काम करना होगा क्योंकि इनकी वेस्ट काफी वाइडर साइड पर है और एप्स तो आई थिंक ये कभी ट्रेन ही नहीं करते, जो चीज इन्होंने खुद भी एक बार बोल दी थी। तो वही अपनी बैक पर अपने लैट्स को वाइड करके और वेस्ट को थोड़ा टोन डाउन करके ये एक एक्स फ्रेम वाला लुक ऑब्टेन करने का ट्राई कर सकते हैं, जो चीज डेफिनेटली इनकी बहुत हेल्प करेगी। साथ ही अब इस पॉइंट पर इनके लिए सिचुएशन की डिमांड भी यही है और फिर he will have some good chances in coming years, क्योंकि देखो इस कंडीशन ये नेल कर सकते हैं, वो भी एब्सोल्युटली इंसेन लेवल की। ये इन्होंने प्रूव कर दिया है लास्ट ईयर, क्योंकि लास्ट टाइम इन्होंने मिस्टर ओलंपिया में हमें ये दिखा दिया और उस पर अपने बॉडी पार्ट्स को फिक्स करके ये टॉप सिक्स क्रैक कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले टाइम में गाइस बल्कि वेरी नियर फ्यूचर में ब्रैंडन रिटायर हो जाएंगे। एंड्रू के पास भी एज को कंसीडर करते हुए ज़्यादा टाइम नहीं है। Hadi choopan भी अब फॉर श्योर दो से तीन साल मैक्सिमम कंपीट कर सकते हैं, वो भी मैक्सिमम गाइस। सो आने वाले टाइम में हम सेम बॉडी बिल्डर्स को नहीं देखने वाले ऑन टॉप, उनकी जगह रिप्लेस हो जाएगी by this new and coming generation of body builders. तो वहीं यहीं पर इनके लिए एक अपॉर्चुनिटी बनती है। बाकी एक बहुत बड़ी अपडेट तो ये है गाइस कि Behrouz Tabani, Behrouz Tabani ने बोला है कि वो सीजन के इतना अर्ली कंपीट नहीं करना चाहते हैं, इसीलिए वो ऑप्ट आउट कर रहे हैं Arnold Classic ब्राजील से। सो बता दूंगा इस आप लोगों को कि Behrouz Tabani डिफेंडिंग चैंपियन है Arnold Classic ब्राजील के, सो अब वो नहीं होंगे यहाँ पर, जिसका सीधा सीधा मतलब ये है कि हमें एक नया चैंपियन मिलेगा यहाँ पर। और जो चीज़ मिस करी जाएगी वो है रफाइल और बहरूज के बीच की बैटल, क्योंकि डेफिनेटली गाइस बहरूज जैसी कंडीशन के साथ हमें स्टेज पर दिखे हैं अपनी एक नहीं दो नहीं बल्कि हर एक अपीयरेंस में हम कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं करते थे सिवाय एक ज़बरदस्त बैटल के between Rafael and Behrouz, two of the very good athletes जो कंडीशन का मार्क हमेशा कैरी करते हैं। सो एनीवेज गाइस बहरूज अब जा रहे हैं एक ऑफ सीजन में और भी ज़्यादा मसल मास इस फ्रेम पर ऐड करने का ट्राई करने के लिए, एंड लेट्स सी अब ये कब कंपीट करने का प्लान करते हैं। बट जब भी करें मेन इशू तो इनके साथ वहीं पर आकर रुक जाना है वीज़ा एप्लीकेशन पर, क्योंकि ऑलरेडी गाइस दो साल क्वालिफाई होने पर भी ये कंपीट नहीं कर पाए मिस्टर ओलंपिया में। तो ये चीज़ एक बहुत बड़ा कंसर्न हमेशा रहेगी इनके खुद के लिए। और अब हम बिल्कुल क्लोज आ चुके हैं Arnold Classic के, और इसीलिए गाइस सभी एथलीट्स एक से एक अपडेट शेयर कर रहे हैं डेली। सो आप लोग वैसे किस पर बैट कर रहे हो थर्ड प्लेस के लिए? वेल टारगेट तो Horsemd भी थर्ड प्लेस को ही कर रहे हैं, एंड अपनी इस फाइव डेज आउट अपडेट में Horsemd I don't know man amazing लग रहे हैं। कंडीशन में थोड़े से पीछे I would definitely say, but उसके बाद भी जो वैस्कुलरिटी एंड एस्थेटिक्स ये दिखा रहे हैं अपनी पोजिंग के एस्पेक्ट से प्ले करके, जैसे यहाँ पर देखो how incredibly aesthetic he is appearing. फिर यहाँ साइड चेस्ट में हैमस्ट्रिंग्स देखो, a good side leg he has got, details और हैमस्ट्रिंग्स दोनों ही चीज़ें अच्छी अवेलेबल हैं। और इवन दो गाइस एक छोटे से पीरियड में ही ज़्यादा मसल मास गेन करने के लिए Horsemd ने अपनी वेस्ट को थोड़ा सा सेक्रीफाइस तो कर दिया है, और इसी चीज़ के लिए काफ़ी हद तक ट्रोल भी हुए, बट आप देख सकते हो कैसे ये मेहनत कर रहे हैं। इन वाइट डेल्ट्स की वजह से वेस्ट प्रोपोर्शनली तो स्मॉलर लग ही रही है और फिजिक और भी ज़्यादा स्ट्रीमलाइन लग रही है। बैक यस एक वीकनेस है इनकी, बट स्टिल।
लोग आपको आपकी परफॉर्मेंस से याद रखते हैं। और जैसी इनकी फर्स्ट परफॉर्मेंस ओपन डिवीजन में रही है, यानी कि रोमानिया प्रो में, जिस तरह के अनएक्सपेक्टेडली ग्रेट कंडीशन ये लेकर आए थे, people are actually looking forward to him. But यहाँ पर, यहाँ तो इन्हें रोमानिया से अच्छा आना ही होगा, लेकिन रफाइल के ऊपर प्लेस होना, man with Rafael's lines. But अगर इन्होंने ये कर दिया तो ये सीमेंट कर लेंगे एक शॉर्ट शॉर्ट टॉप टेन प्लेसिंग इस मिस्टर ओलंपिया के लिए, क्योंकि क्वालिफाई तो विदाउट अ डाउट ये कर ही जाएंगे, क्योंकि अभी तो सीजन स्टार्ट हुआ है, बहुत सारे शो हैं जहां पर बहुत ज़्यादा कंपेटिटिव एथलीट्स कंपीट नहीं कर रहे होंगे, तो अपॉर्चुनिटी इनके लिए बन जाएगी। बट अगर रफाइल को बीट कर दिया, man that is going to be incredible.
Hope guys video आपको पसंद आया हो, पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को दबा दो, इंस्टा पर फॉलो कर दो। Thank you, bye bye.